अगर farrukhabad में ऐतिहासिक धरोहरों की बात की जाए तो एक आध छोड़ लगभग सभी नष्ट हो चुके हैं। जो कौमें अपनी धरोहरों को नहीं सहेजती उन्हें भी कोई नहीं सहेजता। farrukhabad की प्राचीनता की निशानी खंडहर रूप में सही,लेकिन आज भी जिंदा खड़ी है। अपने खूबसूरत छड़ों को याद दिलाती कुछ बयान करने की कोशिश कर रही है। farrukhabad में गंगा की प्राचीन धारा, कंपिल में बुई गंगा से लेकर खुदागंज तक गंगा किनारे लगभग 36 विश्रांत घाट बने हुए थे। इन विश्रांतों का मुख्य उद्देश्य बंगश व ब्रिटिश शासनकाल में व्यापार के लिए इस्तेमाल करना था। उस समय कलकत्ता से लेकर गढ़मुक्तेश्वर तक बड़ी व्यापारिक नावें चला करती थी। विश्रांतों के धार्मिक व सांस्कृतिक महत्व को देखते मुगल बादशाहों, धन्ना सेठों ने विश्रांत घाटों का निर्माण कराया था। विशेष पर्व जैसे गंगा मेला, माघ मेला, सामाजिक उत्सव, शादी विवाहों में इन घाटों पर अपार भीड़ लगी रहती है।
बड़ी बड़ी व्यापार
कंपिल का घाट मुगल बादशाह औरंगजेब ने बनवाया था। इसी प्रकार शमशाबाद की विश्रांतें झुन्नीलाल व farrukhabad की विश्रांतें सेठ शाह जी ने बनवाई थी।
इन नावों व्यापार यह नावें उस समय नमक, सोना, अफीम, कपड़ा और बर्तनों से भरी हुआ करती थी।
टोका घाट, पांचाल घाट, किला घाट, रानी घाट, सुंदरपुर घाट आज भी अपनी कहानी कह रहे हैं। सिंगीरामपुर में मराठा परिवार की विश्रांतें बहुत ही सुंदर थी।
इन सब के अलावा और भी बहुत से व्यापार थे जो वहां के व्यापारी गंगा नदी के माध्यम से नावों से किया करते थे।
गंगा दरवाजा से लेकर टोका घाट, नीवलपुर तक लगभग 200 प्राचीन मंदिर थे, जिनमें कीमती पत्थर व अष्टधातु की मूर्तियां थीं। इनमें से अधिकतर मंदिरों का अस्तित्व अब नहीं रहा।
कोलकाता से लेकर गढ़मुक्तेश्वर तक का गंगा का सफर लंबा और थकाऊ सफर
अवांछित लोगों ने सुंदर घाटों को भूसा स्टोर करने व उपले पांतने में इस्तेमाल किया है। विश्रांतों में राजस्थानी, ईरानी व अवध शैली में पेंटिंग की गई है। गुम्बदों में राजस्थान, अवधी शैली की चित्रकारी आज भी अपनी कहानी बयां कर रही है।
हुआ करता था। लिहाजा नगर से मुगल बादशाहों और धन्ना सेठों ने
इस चित्रकारी में रामायण, Mahabharat व मुगल काल के नवाबों के चित्र, जिनमें लोक कलाओं, लोक जीवन, अतीत काल की गाथा का चित्रण किया गया है।
विश्रांते घाटों का निर्माण कराया।
इनके खंडहर अवशेषों में अतीत की कलाओं को संरक्षित करने की आवश्यकता है।
यह उस समय की बहुत ही आलीशान और नक्काशीदार कला से परिपूर्ण।
पांचाल घाट पर इलाहाबाद की तरह ही माघ के महीने में पूरे माह मेला लगा रहता है। इस मेले में आसपास के जिलों के लोग कल्पवास करने आते हैं। देश के हर कोने से दुकानदार अपनी दुकानें भी लगाते हैं। सरकार को इन बचे कुचे खंडहरों को अधिकृत कर यहाँ धर्मशालाएं व रेस्टोरेंट का निर्माण करा पर्यटन स्थल के रूप विस्तार कराया जा सकता है।